Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 17th of March 2024. तो गाइस आज है तारीख 17 मार्च 2024 और है संडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education UPSC। As you can see guys, आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। नाउ हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है नाइजर को कहाँ पर है एग्जैक्टली लोकेटेड, इसको अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2019 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पे हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है, बात करता है कि जो अटल इनोवेशन मिशन है इसको सेटअप किया गया है कौन से बॉडी के अंडर या कौन से मंत्रालय के अंडर, ये आपने बताना है। Option number A department of science and technology, या option number B ministry of labour and employment, या ऑप्शन नंबर सी नीति आयोग, या फिर option number D ministry of skill development and entrepreneurship. तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है, एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूँ। बाय the way इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहां से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहां पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। दोस्तों माफ़ी चाहूँगा, आज वीडियो बहुत ही ज़्यादा लेट हो चुका है। यार मैं बाहर आया हुआ था थोड़ा घूमने के लिए, बट हुआ क्या, मैंने नेट का जुगाड़ तो किया हुआ था यार, बट नेट इश्यूज़ हो रहे हैं और कल रात से ही मुझे इंटरनेट नहीं मिल पाया और अभी मोबाइल डेटा भी काम नहीं कर रहा है। तो थोड़ा सा जुगाड़ किया है, मोबाइल डेटा मिला है थोड़ा सा, तो उसी के बेसिस पर मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ और फिर उसके बाद मैं अपलोड करूँगा। अब अपलोड करने में भी बहुत ज़्यादा समय लगने वाला है, इस वजह से कोशिश करूँगा छोटा सा वीडियो रिकॉर्ड हो जाए। वैसे मैं मैसेज करने वाला था कि आज यार वीडियो ऑफ हो जाएगा, बट थोड़ा बहुत कोशिश करने पर मिल गया था कहीं ना कहीं से इंटरनेट। ना अब मैं यहाँ पर ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो थोड़ा छोटा ही वीडियो रहेगा, बट यह है कि आपको जो आपकी कंसिस्टेंसी है उसको ब्रेक नहीं करना पड़ेगा, वो मेंटेन रहेगी, ठीक है। तो दोस्तों अगर हम बात करेंगे अपने थंबनेल वाले टॉपिक की, तो GS paper number three science and technology के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। बात हो रही है दुनिया के सबसे पावरफुल रॉकेट के बारे में, जिसका नाम है स्टारशिप, अभी तक का सबसे बड़ा रॉकेट। लेकिन अभी तक ना दोस्तों इसकी प्रॉपर तरीके से सक्सेसफुल टेस्टिंग नहीं हो पाई है।
तीसरी बार ट्राई किया गया था हाल ही में और वो तीसरी बार में काफ़ी सारी चीज़ें बढ़िया हो पाई, लेकिन रिटर्न करते वक्त ये जो रॉकेट है ये इंडियन ओशन में गुम गया, जिस वजह से लगातार बहुत सारी चर्चाएं हो रही हैं स्टारशिप के बारे में। आज हम इसी स्टारशिप के बारे में बेसिक से बेसिक जानकारी भी लेंगे और इस स्टारशिप को क्यों बनाया जा रहा है, Space X का एक इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है, आगे किस तरीके से हेल्प कर सकता है और बहुत सारे प्लैनेट्स को एक्सप्लोर करने के लिए, वो भी यहाँ पर डिस्कस करेंगे। अगर आप देखोगे दुनिया भर में इसकी चर्चाएं हो रही हैं, चाहे वो नेशनल आर्टिकल्स हो चाहे वो इंटरनेशनल आर्टिकल्स हो। यहाँ पर The Hindu ने भी इसको कवर किया है, SpaceX Starship disintegrates after completing most of the third test flight. तीसरी टेस्टिंग थी इसकी है। एक टेस्टिंग इसकी 2023 में अप्रैल में की गई थी और उस समय पर मैंने वीडियो बनाया भी था, थंबनेल भी लगाया था। फिर पिछले ही साल नवंबर में एक दूसरी टेस्टिंग की गई थी, तो दूसरी टेस्टिंग में थोड़ा सा इंप्रूवमेंट आया। फिर फाइनली यहाँ पर अब जाकर इसकी एक तीसरी टेस्टिंग की गई है, तो काफ़ी इंप्रूवमेंट्स कर लिए हैं। सक्सेसफुल तरीके से रॉकेट ने काम किया, लेकिन रिटर्न होते हुए जब ये री एंटर कर रहा था हमारे प्लानट के एटमॉस्फेयर में, तो कहीं ना कहीं इसमें थोड़ी सी गड़बड़ी हुई, सक्सेसफुली लैंडिंग नहीं कर पाया और इंडियन ओशन में जाकर कहीं पर गुम गया। ये आपको न्यूज़ समझ में आ गया, लेकिन अभी यहीं पर और भी बहुत सारी बेसिक जानकारी जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहला क्वेश्चन, जो ये स्टारशिप है इसको क्यों तैयार किया जा रहा है? तो दोस्तों स्टारशिप जो रॉकेट बनाया जा रहा है इसका मेन पर्पज़ है, जैसे आपको पता होगा इलॉन मस्क के कई सारे स्टेटमेंट्स हैं कि मंगल पर पूरी कॉलोनी बसाएंगे, चांद पर कॉलोनी बसाएंगे। तो मंगल पर पहुंचने के लिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट मिशन माना जाएगा, क्योंकि ये रॉकेट बहुत ह्यूज है, कई सारे लोगों को लेकर जा सकता है, प्लस कुछ सामान यहाँ पर इसमें रख के ले जाया जा सकता है। तो पेलोड के मामले में भी यहाँ पर इस रॉकेट की कैपेसिटी बाकी सारे रॉकेट्स के कंपैरिजन में काफ़ी हाई है। तो दोस्तों ये जो लॉन्चिंग है बहुत अहम थी, क्योंकि स्पेसशिप की अगर हम लोग बात कर रहे हैं तो इन्होंने यहाँ पर कहीं ना कहीं एक ऐसा टारगेट बनाया है कि इसकी मदद से पहली बार हम इंसानों को पृथ्वी पे अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो एक जगह से दूसरी जगह पर एक घंटे के अंदर अंदर पहुंचा सकते हैं। कहने का मतलब है इस रॉकेट की इतनी स्पीड से स्पीड है, अगर धरती पर आप किसी एक कोने में हो और आपको दूसरे कोने पर जाना है तो वहाँ पर आप आराम से एक घंटे के अंदर अंदर पहुँच पाओगे। ये बेसिकली यहाँ पर इसकी स्पीड बताई जा रही है। उसके अलावा 2029 यानी 2029 तक इंसानों को मंगल ग्रह पर पहुंचाकर वहां पर कॉलोनी बसाने का टारगेट है, जिस बेसिस पर इस रॉकेट को रेडी किया गया। ठीक है, अगर हम देखेंगे तो ये है दोस्तों स्टारशिप, जिसको Space X ने तैयार किया है। Space X जो कि बेसिकली एक प्राइवेट कंपनी है यूएसए की, इलॉन मस्क इसको ओन करते हैं। लेकिन अगर हम स्टारशिप की बात कर रहे हैं तो स्टारशिप से पहले कौन से रॉकेट थे जो सबसे पावरफुल माने जाते थे? तो पहले यहाँ पर नासा का था एसएलएस, ठीक है, जो कि नासा ने डेवलप किया हुआ था। और उससे भी, उसके साथ साथ यहाँ पर नासा का ये एक और रॉकेट है सैटर्न वी। ये बहुत ज़्यादा यहाँ पर पावरफुल रॉकेट्स माने जाते थे, लेकिन अब इन दोनों को ओवरटेक कर लिया है स्टारशिप ने। स्टारशिप को अगर आप देखते हो दोस्तों, सारे रॉकेट्स को खतरनाक टक्कर देता है ये। ये जो आपको दिख रहा है ये है पेलोड वेट, कितना वजन यहाँ पर कैरी कर सकता है रॉकेट। ये केजीज में है, किलोग्राम्स में। तो आप स्टारशिप को देखोगे तो इसका जो यहाँ पर सबसे ज़्यादा पेलोड ले जाने वाला रॉकेट की कैटेगरी में इसको रखा गया है, लगभग वन लाख फिफ्टी थाउजेंड किलोग्राम्स के आसपास का वेट ये यहाँ पर मेंशन किया गया है स्टारशिप के लिए। अब यहीं पर ना आर्टिकल को आप गहराई से पढ़ोगे तो टेस्टिंग अभी हो रही है ताकि सक्सेसफुल तरीके से इसको लागू किया जा सके, क्योंकि इलॉन मस्क पहले बोल चुके हैं ये काम हम लैब में नहीं करेंगे, ये काम हम सीधा प्रैक्टिकल करेंगे ताकि यहाँ पर कोई भी इश्यूज़ ना हो। और इसके लिए बहुत सारा पैसा हर एक टेस्टिंग में खर्चा जा रहा है दोस्तों। अब सवाल यह है कि चलो टारगेट अगर सक्सेसफुली होता भी है तो इंसान को मंगल पर कैसे पहुंचाएगा ये पूरा रॉकेट, कैसे करेगा ये काम? तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये जो स्टारशिप है ये आज के समय पर जो फॉल्कन रॉकेट है ना, इसकी तुलना में पेलोड को दूर तक ले जा सकता है और कम दाम में लॉन्च कर सकता है, यानी कॉस्ट इफेक्टिव भी है, क्योंकि इसको इसी तरीके से डिज़ाइन किया गया है। डिज़ाइन करने का पर्पज़ ये भी है कि दोस्तों इस रॉकेट को ना हम रीयूज़ कर सकते हैं। एक सेकेंड, कोई फ़ोटो पूरा नहीं है क्या? ये है फ़ोटो। हाँ, इस रॉकेट को हम दोबारा से रीयूज़ कर सकते हैं। इसका ऊपर का ये रॉकेट वाला सिस्टम अलग है, इसके नीचे के जो बूस्टर हैं वो अलग हैं। तो रीयूजेबल रॉकेट है, ध्यान रखिएगा। तो इसलिए कॉस्ट इफेक्टिव भी है। एक बार तैयार होता है, मॉडल सक्सेसफुल होता है, तो एक बार बेचकर इसको दोबारा दोबारा इस्तेमाल किया जा सकता है थोड़े थोड़े रिपेयरमेंट के साथ में। ये जो स्टारशिप है ये कई सारी सैटेलाइट, बड़े स्पेस टेलीस्कोप प्लस बहुत सारा कार्गो अगर हमें पृथ्वी की कक्षा से बाहर लेकर जाना है, चंद्रमा, मंगल या उससे और आगे लेकर जाना है, तो उस चीज़ में काफ़ी ज़्यादा पावरफुल रॉकेट माना जाएगा। और इसी रॉकेट से दोस्तों मून मिशन को भी एक बहुत बड़ा कह सकते हो पुश मिलने वाला है। मून बेस के डेवलपमेंट के लिए हम क्या कर रहे हैं, बहुत सारा काम यहाँ पे किया जा रहा है कि मून पर भी हम यहाँ पर एक कॉलोनी को एस्टेब्लिश करेंगे। तो उसके लिए चंद्रमा की जो सतह है वहाँ पर हमें बहुत ज़्यादा मात्रा में सामान पहुँचाना होगा, ट्रांसपोर्टेशन की ज़रूरत होगी। तो स्टारशिप दोस्तों जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं उसको ले जाने के लिए डिज़ाइन किया गया है ताकि ये काम और आसान हो सके। फिर एक और चीज़ है, वो है अर्थ टू अर्थ ट्रांसपोर्टेशन, यानी जैसे मैंने बोला पृथ्वी पर, जैसे मैंने अभी क्या बोला था कि पृथ्वी में एक घंटे में या एक घंटे से कम के समय में आप एक कोने से दूसरे कोने तक ट्रैवल कर सकते हो। पहले ये कोई सोच नहीं सकता था, बट अब यहाँ पर इसकी कल्पना की जा सकती है। तो स्टारशिप एक कह सकते हो कि ऐसा व्हीकल, एक ऐसा सुपर हैवी रॉकेट यहाँ पर तैयार किया गया है।
फिर उसके बाद यहाँ पर बात हो रही है इंटरप्लेनेटरी ट्रांसपोर्टेशन। कहने की बात है कि अगर हम बात करेंगे मार्स की यानी मंगल ग्रह की, तो मंगल ग्रह पर शहरों का निर्माण करने के लिए बड़ी मात्रा में सामान चाहिए होगा, है ना। तो वो सब डिलीवर करने का काम यहाँ पर एक बड़ा रॉकेट कर पाएगा। तो यहाँ पर इस वाले रोल को निभाने के लिए ये रॉकेट जो है बिल्कुल कैपेबल है। फिर उसके बाद यहाँ पे अगर आप देखोगे 100 से ज़्यादा लोगों को मंगल या और दूसरे डेस्टिनेशन तक पहुँचाया जा सकता है इसी रॉकेट के साथ में। तो ये है रॉकेट की ताकत। अब यहीं पर एक और प्रश्न बनेगा कि मान लो अगर मंगल ग्रह पर रॉकेट लेकर जाना है तो किस तरीके से हम लेकर जा सकेंगे या वापस कैसे लेकर आएंगे इसको, तो पूरा प्रोसेस क्या रहेगा। तो कुछ स्टेप्स में एक बढ़िया फोटो है दोस्तों, इसको देख सकते हो। पहला क्या है, जो ये सुपर हैवी बूस्टर के साथ पूरा रॉकेट है इसको हम लॉन्च करेंगे, क्योंकि मैंने बोला ऊपर रॉकेट का हिस्सा है, नीचे इसके बूस्टर हैं जो इसको पावर देगा। अब लॉन्च होने के बाद कुछ मिनटों बाद जैसे ही ऊपर पहुंचेगा, कुछ मिनट बाद दोस्तों इसमें से जो बूस्टर है ना ये अलग हो जाएंगे, दो हिस्से इसके अलग हो जाएंगे। और अलग होने के बाद में जो इसका बूस्टर था वो यहाँ पे पृथ्वी पर लौट आएगा। और फिर तीसरी चीज़ क्या होगा, जो पृथ्वी से पृथ्वी से एक रिफ्यूलिंग टैंकर हम लॉन्च करेंगे, क्योंकि बूस्टर तो नीचे आ गया। अब रॉकेट को और सपोर्ट करने के लिए आगे जाने के लिए हम क्या करेंगे, नीचे से एक रिफ्यूलिंग टैंक भेजेंगे पृथ्वी से। वो टैंकर जाएगा और वो यहाँ पर स्टारशिप में जुड़ने के बाद में इसको रिफ्यूल कर देगा, इसको एनर्जी दे देगा, और रिफ्यूल होने के बाद में ये जो टैंकर है ये वापस पृथ्वी पर लौट आएगा। अब मिल गई ताकत रॉकेट को। अब रॉकेट सीधा और आगे जाकर अपने बड़े बड़े डेस्टिनेशंस को अचीव कर सकता है। तो ये जो स्टारशिप ऑर्बिट है दोस्तों, इससे मंगल की तरफ यहाँ पर बढ़ पाएगा, आप ऐसा देख पाओगे। इस तरीके से घूमकर एक चक्कर मार कर ये मंगल की तरफ आ पाएगा। फिर मंगल का जो पूरा ग्रह है हमारा, यानी वही ऑब्वियस सी बात है मार्स की बात कर रहे हैं, जो मार्स का एटमॉस्फेयर है इसमें यहाँ पर अपनी जो ये रफ्तार है ये थोड़ा सा कम करेगा, 7.5 किलोमीटर के सेकंड की रफ्तार से यहाँ पर ये एंटर, पहले तो स्टार्टिंग में एंटर कर जाएगा, फिर धीमी गति के बाद यहाँ पर धीरे धीरे ये लैंड कर जाएगा। ठीक है, फिर क्वेश्चन ये है कि जब ये मार्स पर लैंड कर जाएगा तो इसको वापस हम कैसे लेकर आएंगे पृथ्वी पर, क्योंकि आपने तो बोला ये रीयूजेबल रॉकेट है, वापस कैसे आएगा? क्या इतना फ्यूल होगा इसमें कि यह जाए वहाँ पर रुके और फिर वापस से आ जाए? तो दोस्तों यहाँ पे जब हम लोग बात करते हैं मार्स के एटमॉस्फेयर की, तो यहाँ पे बोला जा रहा है ये जो पूरा सिस्टम होगा, ये मार्स का जो सरफेस है उस सतह पर जो भी natural H T O, H two O के साथ साथ सी ओ टू जो प्रेजेंट है उसी को यूज़ करेगा, और उसको यूज़ करने के बाद में खुद से ही रॉकेट अपने आप को रिफ्यूल कर लेगा और फिर वापस से पृथ्वी की यात्रा शुरू करेगा। ऐसा यहाँ पर कुछ डिटेल्स हमारे सामने आती हैं जिसको लेकर बहुत सारे फ़ोटोज़, वीडियोज़, आर्टिकल्स, कॉन्टेक्स्ट सब कुछ न्यूज़ में। तो ये बात हो गई हमारे स्टारशिप की। आपसे क्वेश्चन बन सकता है, हाल ही में स्टारशिप चर्चा में था, ये क्या है? तो ध्यान रखिएगा एक मोस्ट पावरफुल रॉकेट अभी तक का।
नाउ आते हैं दूसरे आर्टिकल पर। आज के अखबार में हमारे पेज नंबर वन पर ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब दोस्तों वैसे इसमें कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट नहीं है जो एग्जाम में आपको हेल्प करे, बट इलेक्शंस की डेट आ चुकी है, पता है ना, लोकसभा इलेक्शंस 2024 तैयार हैं सब। अब अप्रैल 19 से इलेक्शन शुरू होंगे दोस्तों। 19 अप्रैल में फेज़ वन शुरू होगा। इस तरीके से सात फेजेस में इलेक्शंस होने वाले हैं पूरे भारत में। पहले फेज़ में अगर आप देखोगे तो येलो येलो वाले जितने पोर्शंस हैं, यूपी का कुछ हिस्सा है, अरुणाचल प्रदेश है, तमिलनाडु है, है ना, फिर उसके बाद एमपी का कुछ हिस्सा है, ये कुछ स्टेट्स आपको देख रहे होंगे येलो वाले। यहाँ पर पहले फेज़ में यानी 19 अप्रैल को इलेक्शन है। फिर 19 के बाद में दूसरा इलेक्शन 26 अप्रैल को होगा, ये जितने ब्लू वाले स्टेट्स हैं वहाँ पर, जी हाँ, जितने ब्लू वाले रीजन्स हैं वहाँ पर। फिर उसके बाद में थर्ड फेज़ अगर हम देखेंगे तो ये सारा पर्पल वाला सेक्शन है, ठीक है, ये 7 मई को इलेक्शन होगा। फिर 13 मई को अगर पोल डेट की बात करेंगे तो ये आ, पांचवा फेस होगा। ये कहाँ कहाँ पे होगा, जो पिंक वाले रीजन्स हैं। फिर बात आती है अगेन डार्क ब्लू वाले रीजन्स की, इन वाले रीजन्स की, तो ये बेसिकली छठा फेस होगा और 25 मई को इलेक्शंस होंगे। फिर बचा लास्ट में ग्रीन वाला रीजन, तो ये ग्रीन वाला जो पोर्शन है यहाँ पे अगर आप देखोगे तो हमने एट स्टेट्स को कवर किया है, तो इसके इलेक्शन 1 जून को होंगे। जो सबसे मेजर इलेक्शंस होंगे वो 19 अप्रैल को होने वाले हैं, क्योंकि 19 अप्रैल में 21 राज्य और उसमें यूनियन टेरिटरीज भी हैं, इन सब जगह पर इलेक्शंस होंगे। 102 सीट पर चुनाव होने वाले हैं। पहला फेज सबसे पावरफुल या सबसे खतरनाक इलेक्शंस होने वाले हैं, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर कुछ और स्टेट्स के अलग अलग इलेक्शन दिए गए हैं, जैसे फॉर एग्जांपल जो असेंबली इलेक्शन है आंध्र प्रदेश में वो भी होने हैं 13 मई से, है ना। फिर ओडिशा की असेंबली के इलेक्शंस भी होने हैं, उनके लोकल इलेक्शंस की बात कर रहे हैं हम, वो भी यहाँ पर होने हैं। चार फेसेस में होंगे वो ओडिशा के स्टेट के इलेक्शंस, ठीक है। तो उसके बारे में ये दिया गया है। तो शुरुआत हो रही है 19 जून से और जो सारा का सारा मामला ख़त्म होगा इलेक्शंस का, वोट देने का, वो 1 जून को समाप्त हो जाएगा। और जो वोटों की काउंटिंग होगी वो दोस्तों 4 जून से स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो काउंटिंग होने के बाद में वही 2 दिन लेंगे शायद, या काउंटिंग किसी भी तरीके से होती है वो यहाँ पर दिखाया जाएगा, आपको सारी न्यूज़ मिलती चली जाएगी। उसके बाद सारा का सारा इन्फॉर्मेशन सामने रहेगा ही, ठीक है। तो ये जो डेट्स हैं ये डिक्लेयर कर दी गई हैं दोस्तों, और ये अब लोकसभा के चुनाव हैं, ध्यान रखना है, हर 5 साल में ये वाले चुनाव आते हैं। इस बार वैसे लास्ट 2019 में हुए थे, अब 2024। देन आगे आते हैं। नवाज के अखबार में एक और टॉपिक है, रिपीटेड है बट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज संडे है, आपको पता है संडे में कोई एडिटोरियल वगैरह नहीं आते हैं, संडे में बस खाली थोड़े बहुत आर्टिकल्स होते हैं। यहाँ पर बात हो रही है अग्नि 5 टेस्ट के बारे में। तो अभी हमने एक बड़ा रॉकेट टेस्ट किया था, स्पेशली नई टेक्नोलॉजी जिसका नाम है MIRV टेक्नोलॉजी, है ना, जिसके बारे में हमने चर्चा काफ़ी डिटेल से की थी। हुआ एग्जैक्टली ये कि रिसेंटली एक मिशन रखा गया, मिशन दिव्यास्त्र, और उस मिशन के तहत भारत ने एक नई टेक्नोलॉजी को सक्सेसफुली टेस्ट किया। उस टेक्नोलॉजी का नाम है MIRV।
ठीक है, ध्यान रखिएगा MIRV important है, क्वेश्चंस आपसे यहाँ से बनेंगे। अब सवाल यह है कि MIRV की फुल फॉर्म क्या है। MIRV की फुल फॉर्म है multiple independently targetable re entry vehicle. तो ये है वो टेक्नोलॉजी। पीएम मोदी ने इसके बारे में ट्वीट किया था, मैं आपके साथ में शेयर कर चुका हूँ। आज के अखबार में देखोगे तो ये वाला टॉपिक आपके अखबार में मेंशन्ड है, स्पेशली प्रीमियम वाले सेक्शन में। ठीक है, वहीं पर CAA को लेकर चर्चा हुई है। CAA हमने परसों ही डिस्कस किया है, तो इस वजह से ये हमने थोड़े दिनों पहले डिस्कस किया है, इस वजह से यहाँ पर मैं आपको इसके बारे में थोड़ी जानकारी दे रहा हूँ। ठीक है, तो दोस्तों जो हमारा दिव्यास्त्र मिशन है उसके तहत नई टेक्नोलॉजी को DRDO ने तैयार किया, नाम दिया MIRV। सवाल यह है कि MIRV का काम क्या होगा, ज़रा ये बताओ। आओ इस चीज़ को समझते हैं। होता यहाँ पर यह है दोस्तों, आज हमारे पास में या दुनिया के पास में बड़े बड़े रॉकेट्स हैं जो दूर तक जाकर बड़े बड़े अटैक्स कर सकते हैं, बॉम्बार्डिंग कर सकते हैं। लेकिन होता यह है कि कुछ देशों ने ऐसी टेक्नोलॉजी डेवलप कर रखी है कि आप कितनी रॉकेट मार दो और रॉकेट को हवा में उड़ा देंगे। सबसे बड़ा एग्जाम्पल इसराइल का आयरन डोम, ठीक है, और इसराइल के आयरन डोम के साथ साथ दोस्तों यहाँ पर रशिया का S-400, ऐसे कई सारे और भी आइटम्स आपको देखने को मिल जाते हैं। अब सपोज़ यहाँ पे अगर हम बात कर लेते हैं आयरन डोम की, अब मान लो यहाँ पर ये हमारा क्षेत्र है, हमारे क्षेत्र पर अभी खतरा है, दुश्मन एरिया से क्या है रॉकेट्स आ रहे हैं लगातार अटैक करने के लिए। अब हमें इन रॉकेट्स को रोकना है, वो बहुत सारे रॉकेट्स भी एक साथ लॉन्च कर सकते हैं, तो उन रॉकेट्स को हमें रोकना है। तो रोकने के लिए यहाँ पर इसराइल ने इस प्रकार के आयरन डोम सिस्टम को बना रखा है। इसमें कई सारे सिस्टम्स हैं, अपने एरिया में तैनात कर देंगे, इनके रडार आते हुए रॉकेट को डिटेक्ट करने के बाद में सीधा यहाँ से काउंटर अटैक करेंगे, इनके मिसाइल्स लॉन्च होंगे और हवा में जाकर वो दुश्मन के रॉकेट को उड़ा देगा, वो रॉकेट को नीचे हमारे क्षेत्र में गिरने नहीं देगा। ऐसी टेक्नोलॉजी आ गई है। तो आपके पास में चाहे कितनी बड़ी मिसाइल्स हों, कितनी धुरंधर मिसाइल्स हों, अगर लोगों के पास में ऐसी टेक्नोलॉजी होगी तो वो मिसाइल किसी काम का नहीं है। तो इस टेक्नोलॉजी का तोड़ यानी आयरन डोम या S-400 जैसे सिस्टम का एक बहुत बड़ा तोड़ तैयार किया गया है और वही टेक्नोलॉजी कहलाती है MIRV technology. अब ऐसा वाला मिसाइल दोस्तों हमारे पास में आ चुका है, MIRV multiple independently targetable re entry vehicles. ये तो दोस्तों हमारी नॉर्मल मिसाइल है जहां पर केवल हमने एक न्यूक्लियर वॉरहेड लगाया, ये एक साइड की जगह पर जाएगा और एक जगह पर धमाका कर देगा। लेकिन जब ये जा रहा होगा तो इसको हवा में ही जो सिस्टम है वो रोक देंगे, समझ गए। लेकिन इसी चीज़ में बदलाव किया गया, इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके दोस्तों जो न्यूक्लियर वॉरहेड्स है इसकी संख्या बढ़ा दी गई। अब यहाँ पर केवल एक वॉरहेड नहीं है, आप देख पाओगे इसमें ढेर सारे वॉरहेड्स हैं और ऐसे बहुत सारे और भी वॉरहेड्स का यूज़ किया जाएगा। नाउ जब ये रॉकेट लॉन्च होगा ये वॉरहेड आपस में स्प्रेड हो जाएंगे, फैल जाएंगे, तो एक कहीं गिरेगा, दूसरा कहीं गिरेगा, तीसरा कहीं गिरेगा, चौथा कहीं गिरेगा। तो वो जो पूरा सिस्टम है ना, चाहे वो आयरन डोम हो चाहे वो S-400 system हो, वो कंफ्यूज हो जाएगा कि भाई कौन से रॉकेट को पूरा पहले अटैक करना है, कौन से रॉकेट को गिरने से रोकना है, है ना। तो इसी कंफ्यूजन में जो अटैक्स है वो यहाँ पर हो पाएंगे और ये सिस्टम्स सारे फेल हो जाएंगे।
ये बात दोस्तों यहाँ पर रखी गई है इस एम I R V technology के अंदर में। तो अग्नि फाइव में ही एम I R V का वर्जन आपको ये देखने को मिल जाएगा। इस तरीके से रॉकेट को रेडी किया गया है। इसकी डिप्लॉयमेंट प्रोफाइल मैंने आपको बता दिया, रॉकेट ऐसे लॉन्च होगा और वॉरहेड एंड में जाते जाते चारों तरफ बिखर जाएंगे। तो जो टेक्नोलॉजी है वो कंफ्यूज हो जाएगी, भाई मुझे कौन से वॉरहेड को ख़त्म करना है स्टार्टिंग में। और इसकी रेंज भी काफ़ी अच्छी खासी यहाँ पर बताई जा रही है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये कुछ डेटा दिया गया है। ये जो फोटो है ना यार, मतलब ज़्यादा क्लियर नहीं है, बट न्यूज़पेपर में हमारे प्रेजेंट है, लेकिन फिर भी जो क्लैरिटी है उसी के हिसाब से मैंने आपको यहाँ पर दिखा हुआ है, ठीक है। अब बात आती है एम I R V के बारे में, तो ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अग्नि फाइव मिसाइल है जहां पर तीन स्टेज सॉलिड फ्यूल इंजन का इस्तेमाल किया गया है, प्लस पाँच हज़ार किलोमीटर की रेंज है इसकी, ठीक है। दूर दूर तक के एरिया को हिट कर सकता है, इवन चाइना के एरिया को, चाइना के कोने वाले एरिया को भी यहाँ पर हिट करने की जो ताकत है वो इंडिया रखता है अपनी इस पर्टिकुलर मिसाइल के माध्यम से। ये बात दोस्तों क्लियर हो गई। नाउ अब थोड़ी और इंपॉर्टेंट चीज़ जान लो। ये जो हमने मिसाइल्स रेडी किए हैं, चाहे हमारी अग्नि मिसाइल हो, चाहे पृथ्वी हो, चाहे त्रिशूल हो, चाहे नाग हो, चाहे वो आकाश मिसाइल हो, ऐसे हमारे पास में और भी ढेर सारी बेहतरीन मिसाइल्स हैं। लेकिन दोस्तों ये जो मैंने पांच नाम लिए हैं, पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, नाग, आकाश, इन पांच मिसाइल को एक प्रोग्राम के तहत तैयार किया गया है। उस प्रोग्राम का नाम है integrated guided missile development programme. इस प्रोग्राम की शुरुआत की गई थी ए पी जे अब्दुल कलाम जी के थ्रू, ताकि हम मिसाइल टेक्नोलॉजी के फील्ड में अपने आप को सेल्फ रिलायंट बना सकें, आत्मनिर्भर बना सकें। और इसके लिए यहाँ पर इसी प्रोग्राम के अंडर में पांच अलग अलग मिसाइल्स को डेवलप किया गया, जिसमें से पृथ्वी एक short range surface to surface ballistic missile है, अग्नि भी एक बलिस्टिक मिसाइल है, लेकिन अग्नि में इसके वर्जन्स अलग अलग आते हैं। अग्नि वन टू थ्री फोर फाइव करके इसके चार अलग अलग, सॉरी पांच वर्जन्स आपको नजर आएंगे, ठीक है। तो अगर इनके बारे में जानोगे तो ये आपको नजर आएगा। जैसे अग्नि टू की बात करेंगे दो हज़ार किलोमीटर की रेंज है इसकी। अग्नि थ्री की बात करेंगे तो यहाँ पर इसकी रेंज है थ्री थाउजेंड किलोमीटर की। अग्नि फोर की बात करेंगे चार हज़ार किलोमीटर, अग्नि फाइव पाँच हज़ार किलोमीटर, है ना। अग्नि सिक्स अभी अंडर डेवलपमेंट है, काम चल रहा है। फिर सूर्या अंडर डेवलपमेंट है। इसी प्रकार से कुछ क्रूज मिसाइल्स हैं हमारे पास में, है ना। निर्भय है, ब्रह्मोस है, ब्रह्मोस टू है। उसके अलावा पृथ्वी की बात कर रहे थे तो पृथ्वी वन टू थ्री करके भी हमारे पास मिसाइल्स है, सबकी रेंजेस आपको अलग अलग नजर आएंगी। धनुष है, अग्नि वन की बात कर रहे थे, अग्नि वन ये है, शौर्य मिसाइल है, प्रहार है। ये जो ऊपर वाली मिसाइल्स हैं ये सारी शॉर्ट रेंज वाली हैं, जो हमें ज़्यादा दूर नहीं छोड़नी है, पास में ही दुश्मन है उसके लिए यहाँ पर ये शॉर्ट रेंज वाली बलिस्टिक मिसाइल्स रेडी की गई हैं। फिर यह है इंटरमीडिएट रेंज बलिस्टिक मिसाइल्स, ठीक है, यानी कि शॉर्ट रेंज से बस थोड़ी सी ज़्यादा रेंजेस आपको उनकी नज़र ना आएगी। और इससे भी ज़्यादा रेंज वाली होती है inter continental range ballistic missile, यानी कि एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट पर अटैक करने के लिए इन वाले मिसाइल्स का यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो हमारे पास में सबमरीन से लॉन्च करने वाली मिसाइल्स है दोस्तों। सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल की बात करते हैं तो है के फिफ्टीन सागरिका, के फोर, ये सबमरीन से लॉन्च करने वाली मिसाइल्स हमारे पास में प्रेजेंट हैं। उसके अलावा शॉर्ट रेंज वाली सरफेस टू एयर मिसाइल, यानी सतह से आसमान में छोड़ने वाली मिसाइल, इसमें त्रिशूल है, आकाश है, मैत्री है, बैरक एट है।
ये बहुत ही शॉर्ट रेंज वाली है, जिनका वजन भी बहुत कम है और प्लस ये कम किलोमीटर्स तक जाएंगी। प्लस दुश्मन के टैंकर को उड़ाने के लिए, दुश्मन के जो टैंक्स होते हैं ना, उनको अटैक करने के लिए हमारे पास में एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है, जिसमें से नाग एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है, हेलिना जो हेलीकॉप्टर लॉन्च नाग मिसाइल आपको नजर आएगी। फिर एंटी बैलिस्टिक मिसाइल्स भी हमारे पास में आपको ये देखने को मिल जाएंगी। उन मिसाइल्स के नाम एग्जैक्टली यहाँ पर दिए गए हैं, मतलब ऐसे व्हीकल्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे हमारे पास में। क्लियर हो गया। तो ये कुछ डिटेल्स हैं जिसके बारे में ध्यान रखिएगा, क्योंकि कई बार जो क्वेश्चन एग्जामिनेशन में बन जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, UPSC ने 2014 में अग्नि फोर मिसाइल के बारे में तीन स्टेटमेंट देकर पूछा कि बताओ इन तीनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो पहला, क्या Agni surface to surface missile है? जी बिल्कुल सही बात है। अभी हमने थोड़ी देर पहले ही जस्ट पढ़ा था कि जो अग्नि मिसाइल है ये हमारा सरफेस टू सरफेस मिसाइल आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, फिर उसके बाद में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कुछ और रेंजेस भी हैं कि भाई अग्नि फोर के अंदर में केवल लिक्विड प्रोपेलेंट है, तो केवल लिक्विड प्रोपेलेंट नहीं है दोस्तों। इसके बारे में इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है कि इसके अंदर में दो स्टेज वाले सॉलिड फ्यूल सिस्टम है। ठीक है, तो एक सॉलिड फ्यूल सिस्टम है जिसमें यहाँ पर ये एक टन न्यूक्लियर वॉरहेड को कैरी कर सकता है और इसकी रेंज 4000 किलोमीटर है। तो दूसरा तो गलत हो गया, तीसरा वाला अपने आप गलत हो गया, क्योंकि यहाँ पे मैंने आपको बताया कि ये वन टन न्यूक्लियर हेड्स को, वॉरहेड्स को डिलीवर कर सकता है पिछहत्तर सौ किलोमीटर की दूरी पर। नहीं, पिछहत्तर सौ नहीं, क्योंकि ये केवल चार हज़ार किलोमीटर की दूरी तक इसको डिलीवर कर सकता है। इस वजह से सेकंड और थर्ड गलत है, बट पहला वाला सही है। That is why option number A one only is the correct answer. फिर बात करेंगे डीआरडीओ के बारे में। अब दोस्तों defence research and development organisation, क्योंकि इसी ने इस मिसाइल को डेवलप किया है, तो बेसिक इन्फॉर्मेशन आपने पता होनी चाहिए। ये एक कह सकते हो कि आ, हमारे डिफेंस मंत्रालय के अंडर आने वाली बॉडी है। ठीक है, इसका मेन काम है जो डिफेंस वेपन्स है, आइटम्स है, इसको यहाँ पर डेवलप करना। इस बॉडी को तैयार किया गया था 1958 में, जब हमारे पास में कुछ अलग अलग बॉडीज थी, technical development establishment of the Indian army and directorate of technical development and production. इनके साथ में मिलकर दोस्तों यहाँ पर इस डीआरडीओ को तैयार किया गया, एस्टेब्लिश किया गया है। ठीक है, जिसके बारे में यहाँ पर जानकारी दी गई है। तो पहले अलग अलग कुछ बॉडीज़ हुआ करती थी, तीन अलग अलग बॉडीज़ को मिलाकर डीआरडीओ बनाया गया। ठीक है, क्लियर हो गया। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानकारी। आज मैं वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं खींचूंगा क्योंकि यार आज इंटरनेट का इशू है, लिटरली मुझे सारा का सारा मोबाइल फ़ोन से अपलोड करना पड़ेगा। इतना वीडियो भी यहाँ पर ये एक जीबी से ऊपर का हो चुका है और आपको पता है वीडियो अपलोड करने में फिर बहुत समय लगने वाला है। ठीक है, तो इस चक्कर में वीडियो मैं ज़्यादा लंबा नहीं खींचूंगा, बट मैं कंसिस्टेंसी मेंटेन करने के लिए कुछ आर्टिकल्स लेकर चला था। और दूसरी बात है, हमारे कुछ टॉपिक्स रह जा रहे हैं, वो भी कवरेज होंगे, तो उसके लिए बिल्कुल परेशान ना हों। बट दोस्तों यहाँ पर इश्यूज़ है तो उससे यहाँ पर निकलना पड़ेगा। बाकी शाम तक मैं पहुँचूँगा घर तो चीज़ें नॉर्मलाइज हो जाएंगी। कल से फिर वही अपना टाइम पर वीडियो आएगा। दूसरी बात ना इतना टाइम लगेगा नहीं और वीडियोस फिर कल से अपनी लेंथ पर आ जाएंगे। ठीक है, तो आज जो इनकन्वीनियंस है दोस्तों उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। बाकी आते हैं अपने थोड़े से पेड ग्रुप्स के डिस्कशन के ऊपर कि अगर आप लोगों को पेड ग्रुप ज्वाइन करना है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। पेड ग्रुप में आपको क्या दिया जाता है, अगर आप देखोगे तो जैसे ये सारा का सारा कंटेंट है, ये सभी कंटेंट दोस्तों आपको पेड ग्रुप में कंपाइल करके दिया जाता है डेली बेसिस पे। हर रोज़ का पीडीएफ आपको मिलता है, डेट वाइज मिलता है। किसी भी तारीख का पीडीएफ उठाएं, डाउनलोड करें, चाहो तो आप प्रिंट आउट निकाल लें, ना चाहो तो कोई बात नहीं है, पढ़ के डिलीट कर दें। अनलिमिटेड ऑप्शंस आपके पास में अवेलेबल हैं। तो यहाँ पे कोई स्टोरेज का इशू नहीं है कि भाई मुझे ये करना है, वो करना है, कैसे स्टोर करना है, कोई तकलीफ नहीं होगी। सारे करंट अफेयर का डेटा एक ही ग्रुप में स्टोर रहेगा। और इस ग्रुप को ज्वाइन करने का जो फ़ी पेमेंट है वो बहुत मिनिमम है, just four nine nine for the life time access. या जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए तब तक आप फोर नाइन नाइन में इस ग्रुप को ज्वाइन करके रख सकते हैं। गारंटी है दोस्तों, कुछ दिनों बाद आपका अमाउंट रिकवर हो जाएगा, लेकिन बेनिफिट्स आपको मिलते रहेंगे। ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए क्या करना है, व्हाट्सएप पर जाना, यहाँ पर आपको एक नंबर दिया गया है eight five three four eight seven double three six eight. इस नंबर पर मैसेज कर देना कि I want to join this group. आपको वहाँ पर रिप्लाई मिल जाएगा, पेमेंट का प्रोसेस दिया जाएगा। पेमेंट के प्रोसेस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेमो वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप उसको भी चेकआउट कर सकते हो, किस तरीके से आपको फ़ायदे होंगे। अपने आप को सेटिस्फाई करने के बाद में जाकर ये इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो आज का हमारा इतना ही रहने वाला है। मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।